Iran लगातार Iraq में मौजूद अमेरिकी एइन अल असद एयरबेस पर लगातार हमला कर रहा है। Iran के कमांडर जनरल कासिम सुलेमानी का बदला लेते हुए Iran की ओर से पहले 20 से अधिक बैलिस्टिक मिसाइलें दागी गई। गुरुवार को भी 2 रॉकेट दागे गए। जिस एयरबेस पर Iran ने रॉकेट दागे हैं, अब वहां की सैटेलाइट तस्वीर सामने आ रही है, जिसमें साफ दिख रहा है कि इस हमले में कितना नुकसान हुआ है। Iran के हमले में बगदाद में मौजूद अमेरिका के अल असद एयरबेस की 7 इमारतों को नुकसान पहुंचा है। कुछ इमारतें ऐसी भी हैं जिन्हें बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है। ये नुकसान सैटेलाइट तस्वीरों में भी दिखाई पड़ रहा है। बता दें, Iran की कुछ मिसाइलें अल असद एयरबेस के करीब 30 किलोमीटर दूर अल हीत गांव के पास भी गिरी, लेकिन वे फटी नहीं, इसलिए वहां किसी नुकसान की कोई जानकारी नहीं है। Iran ने दर्जन भर से अधिक मिसाइलें दागी जो एयरबेस के आसपास ही गिरी। इसके बाद गुरुवार को भी Iran ने 2 रॉकेट दागे जो कि ग्रीन हाउस जोन में ही थे। जी हां, आपको बता दें, Iran ने दावा किया था कि उसके हमले में अमेरिका के 80 सैनिक मारे गए थे। हालांकि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने इस दावे को झूठा करार दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया कि इस हमले में अमेरिका के किसी सैनिक को नुकसान नहीं हुआ है। दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की ऐसी ही बाकी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद।